भारत की जानी मानी बैडमिंटन खिलाड़ी साइना नेहवाल को अब खेल से कुछ दिन के लिए दूरी बनानी पड़ सकती है। आपको बता दें कि साइना नेहवाल कोरोना वायरस से संक्रमित हो गई हैं। साइना को Yonex Thailand Open Super thousand tournament में भाग लेना है, पर ऐसे समय में वह कोरोना पॉजिटिव हो गई है। बता दें कि कोरोना वायरस महामारी की वजह से लंबे समय से अंतर्राष्ट्रीय कैलेंडर प्रभावित रहा था और अब Saina Yonex Thailand Open Super thousand tournament में भाग लेने वाली हैं। ये टूर्नामेंट 12 से 17 जनवरी तक चलने वाला है, लेकिन अब साइना का खेलना मुश्किल है। वहीं साइना ने ट्वीट किया है, जांच में सभी के नेगेटिव आने के बाद भी फिजियो और प्रशिक्षक हमसे नहीं मिल सकते। हम चार सप्ताह तक खुद को फिट कैसे रखेंगे? हम बेहतर स्थिति में टूर्नामेंट खेलना चाहते हैं, कृपया इसका हल निकालें। गौरतलब है कि भारत का पूरा दल बीडब्ल्यूएफ विश्व टूर फाइनल्स के दो सुपर थाउजेंड प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए थाईलैंड की राजधानी में है। यहां यह भी बता दें कि साइना ने एक और ट्वीट में लिखा, हमें warm up, cool down, stretching के लिए समय नहीं दिया जा रहा है। हम यहां दुनिया के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ियों के बीच मुकाबले की बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हमने फिजियो और ट्रेनर को यहां लाने के लिए काफी खर्च किया है। अगर वे हमारी मदद नहीं कर सकते तो ये बात हमें पहले क्यों नहीं बताई गई थी। गौरतलब है कि एच एस प्रणय, पारुपल्ली कश्यप, समीर वर्मा, ध्रुव कपिला, मनु अत्री भी टूर्नामेंट के लिए बैंकॉक पहुंचे थे। पारुपल्ली कश्यप ने पत्नी साइना के साथ सोशल मीडिया पर फोटो साझा करते हुए लिखा था कि लंबे इंतजार के बाद हम थाईलैंड में खेल में वापसी करेंगे। बता दें कि टोक्यो ओलंपिक में क्वालिफाई करने के लिए साइना के पास मार्च तक का समय है। ऐसे में साइना इस बात को लेकर चिंतित थी कि उचित प्रशिक्षण की कमी से उनके प्रदर्शन पर असर पड़ सकता है। बताया तो यह भी जा रहा है कि साइना ने इस मुद्दे को लेकर बीडब्ल्यूएफ से संपर्क करने की कोशिश की, लेकिन नतीजा नहीं निकला। उन्होंने कहा कि पूरी टीम को अभ्यास के लिए सिर्फ एक घंटे का समय मिल रहा है, एक ही समय पर जिम करना है। ओलंपिक क्वालिफिकेशन के लिए मार्च तक का समय है, ऐसे में फिटनेस के लिए ये अच्छा नहीं है। बताते चले कि मशहूर बैडमिंटन खिलाड़ी और ओलंपिक में भारत के लिए पदक जीत चुकी साइना नेहवाल कोरोना पॉजिटिव पाई गई है। इन दिनों वो थाईलैंड में बैडमिंटन टूर्नामेंट खेल रही थी। इसी बीच वो कोरोना वायरस से संक्रमित पाई गई, जिससे टीम के लिए टेंशन बढ़ गई है। हालांकि उन्हें थाईलैंड के एक अस्पताल में 10 दिन के लिए क्वारंटाइन कर दिया गया है। बता दें कि साइना के कोरोना पॉजिटिव होने से उनको बड़ा झटका लगा है, क्योंकि 12 से 17 जनवरी के बीच योनेक्स थाईलैंड ओपन खेला जाएगा। वहीं 19 से 24 जनवरी के बीच टोयोटा थाईलैंड ओपन और 27 से 31 जनवरी के बीच बीडब्ल्यूएफ विश्व टूर फाइनल्स खेला जाएगा। इन सबके बीच साइना के इस वायरस से संक्रमित होने का नुकसान उठाना पड़ सकता है।
आपको बता दें कि आज से थाईलैंड में टूर्नामेंट शुरू हो रहा है, जिसके लिए वो काफी समय से तैयारी कर रही थी। टूर्नामेंट शुरू होने से पहले उन्होंने सोमवार को कोरोना टेस्ट भी कराया, जिसका वीडियो उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट पर शेयर किया है। इस वीडियो में साइना काफी एनर्जेटिक और खुश नजर आ रही थी। वीडियो में उनका कोरोना टेस्ट हुआ, जिसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई। इसके बाद उन्हें 10 दिनों के लिए क्वारंटाइन कर दिया गया। आपको बता दें कि अभी तक साइना नेहवाल की ओर से इस बारे में कोई आधिकारिक जानकारी सामने नहीं आई है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
जंगम आयुर्वेदा, जिसने बरसों से आपका भरोसा जीता, बना आपकी जिंदगी का हिस्सा। अब जंगम आयुर्वेदा आपके लिए लाए हैं शुद्ध जड़ी बूटियों से बनाए गए खास योग किट, जिनमें शुगर के लिए जंगम डी रस योग किट, जोड़ों के जिद्दी दर्द के लिए जंगम जॉइंट पेन किट, महिलाओं में मासिक धर्म संबंधित समस्याओं के लिए जंगम स्वर्ण कलश नारी योग किट, बवासीर के लिए जंगम पाइलो किट, बेहतर पाचन के लिए जंगम पाचक रस किट, थायराइड के लिए जंगम थायरो किट, जटिल सोराइसिस के लिए जंगम सोरांत किट, पुरुषों की दुर्बलता ठीक करने में सहायक जंगम स्वर्ण कलश योग किट के साथ साथ और भी अद्भुत औषधियां। इन सभी औषधियों के लिए हमारे सभी सम्माननीय वैद्य, डॉक्टर्स और प्रैक्टिशनर्स व मार्केटिंग एजेंसीज संपर्क करें। Jangam Ayurveda, Nilokheri, district Karnal, Haryana. Mobile number nine eight one seven zero nine eight one eight zero.